विलियम जेन्स 11 जन्वरी 1842 26 अगस्त 1910 एक अमेरिकी दार्शनिक इतिहासकार और मनोवैग्यानिक थे आईए जानते हैं उनके कुछ अनमोल विचार ज्यादा काम से कभी ठकान नहीं होती है लेकिन जिन कारियों को हम अधूरा छोड़ देते हैं उनके बारे में सोचकर अवश्य ठकान होती है विचार धार्णा बन जाते हैं धार्णा वास्तविक्ता बन जाती है अपने विचारों को बदलो अपनी वास्तविक्ता को बदलो जीवन से मत दरो विश्वास करें कि आपका जीवन जीने योग्य है और आपका विश्वास आपके जीवन को वास्तविट्टा प्रदान करेंगा कठन कार्य की शुरुवात में हमारा दृष्टिकोन महत्वपूर्ण है जो किसी भी चीज से अधिक इसके परिनाम को प्रभावित करेगा जीवन का महान उप्योग इसे उस चीज के लिए खर्च करना है जो इसे स्वतंत्र बनाता है दर्शन शास्तरत स्पष्ट रूप से सोचने के लिए असमान्य रूप से एक जिद्धी प्रयास है जदि आप अपने मन की स्थिती बदल सकते हैं तो आप अपना जीवन भी बदल सकते हैं एक बार निरने लेने के बाद चिंता करना बंद करो और काम करना शुरू करो तनाव के खिलाफ सबसे बड़ा हथियार हमारी विचार चुनने की ख्षमता है उस विशेश मानसिक विशेशता की तलाश करें जो आपको सबसे गहराई से और जीवन्त रूप से जीवन्त महसूस कराती है बुद्धिमान होने की कला इस बात में है कि कब क्या अंदेखा करना है सिर्फ आज के लिए मैं अपनी आत्मा को तीन तरीकों से प्रयोग करूँगा मैं किसी को एक अच्छा मोर दूँगा मैं कम से कम दो चीजे करूँगा जो मैं नहीं करना चाहता हम हंस्ते नहीं है क्योंकी हम खुश है हम खुश है क्योंकी हम हंस्ते है ऐसा महसूस करो के तुम जो भी करो वो सबसे भिन्न है ऐसा होता है यदि आप मानते हैं कि बुरा महसूस करना या लंबे समय तक चिंता करना अतीत या भविश्य की घटना को बदल देगा तो आप एक अलग वास्तविक्ता प्रणाली के साथ दूसरे ग्रह पर रह रहे हैं सबसे ज्यादा दुख इसलिए होता है क्योंकि लोग खुद से बात करने के बजाए खुद की सुनते हैं